हेलो गाइस, दोस्तों क्या आप भी अपना खुद का एक online e commerce store launch करना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं अमेजॉन या फ्लिपकार्ट की तरह या फिर बहुत सारे popular leading e commerce website की तरह जिसमें सारे फीचर्स हो? दिक्कत ये आ रही होगी कि आपको ये चीज़ें, टेक्निकल चीज़ें, कोडिंग, प्रोग्रामिंग, ये सी चीज़ें कैसे होंगी वो चीज़ें नहीं पता है। तो कोई भी चिंता करने की बात नहीं है दोस्तों। अब ज़माना इतना बदल गया, एडवांस हो गया है कि ऐसे ऐसे टूल्स, ऐसे ऐसे C M S content management system आ गए हैं जो कि आपको मात्र 10 मिनट में एक प्रोफेशनल लुकिंग, बिल्कुल उसी तरीके का आपको एक स्टोर जिसमें हर फीचर्स होगा, पेमेंट गेटवे ऐड करने का, शिपिंग, जो चीज़ें होती हैं हर चीज़ इन्वेंट्री मैनेज करने का, आपको फोटो अपलोड करना है, प्राइस डालना है, दैट्स इट गाइस, इतना आसान है। और वर्डप्रेस जो सीएमएस है वो सबसे बेहतर है हमारे हिसाब से आज की डेट में, और बहुत फेमिलियर है, बहुत पॉपुलर है। और इसका एक प्लगइन जो कि WooCommerce है, वो दोनों का मिक्सचर जो है एक कमाल का ई कॉमर्स और बहुत ही इजी सिंपल वे में बना देता है। क्या इस वीडियो में हम वही चीज़ आपको बताने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप कि किस तरीके से आप एक वर्डप्रेस का EcommerceWebsite बना सकते हैं इस वीडियो को 10 मिनट के बाद वॉच करने के लिए। गाइज सबसे पहले दो चीज़ें की आवश्यकता होगी आपको। एक होगा आपको डोमेन नेम, वेबसाइट नेम, और दूसरा जो उस डोमेन नेम से आप अटैच करेंगे स्पेस, जहां पे अपने फोल्डर्स, फोटोज, जो डिटेल्स है वो सब रखेंगे। तो इसके लिए जरूरत होगी होस्टिंग की, और ये बहुत ज़रूरी है कि होस्टिंग जो है वो किसी ब्रांडेड बढ़िया कंपनी से, रेप्यूटेड कंपनी से परचेज कीजिए हमेशा, क्योंकि अगर स्पीड अच्छा नहीं रहेगा होस्टिंग का तो साइट लोड नहीं होगा, धीरे लोड होगा तो लोग साइट पर टिकेंगे नहीं, आएंगे नहीं, परचेज नहीं करेंगे, हैंग होने लगेगा साइट, ये सारी दिक्कत होती है। इसलिए हमेशा होस्टिंग जो है आप अच्छे होस्टिंग प्रोवाइडर से खरीदें। हो सकता है कुछ लोकल होस्टिंग जो सस्ते में देते हैं वो भाग भी जाते हैं कई बार, इसलिए ये चीज़ बहुत ध्यान देने वाली चीज़ है। हम ये नहीं कहते कि आप जो हम रेकमेंड कर रहे हैं उसी से खरीदिए, लेकिन खरीदिए ब्रांडेड से। इस वीडियो में हम एग्जाम्पल के लिए आपको लिए हुए हैं हम एक बहुत ही बढ़िया एक होस्टिंग कंपनी है, Hostinger नाम है, और इंडिया में भी इसकी सर्विसेज है, और उसका एग्जाम्पल लेके आपको बताएंगे कि कैसे सस्ते से सस्ते में एक बढ़िया प्रोफेशनल वेबसाइट बना सकते हैं ई कॉमर्स का। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक को क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली उस पेज पे चले जाएंगे जहां से हम आपको कंप्लीट सेटअप बताने वाले हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन का लिंक को फॉलो कीजिए और सेटअप देखिए। डिस्क्रिप्शन का लिंक को फॉलो करेंगे तो आप Hostinger India web hosting website की ऑफिशियल वेब पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे अभी 70% ऑफ चल रहा है वेब होस्टिंग के साथ साथ Free Domain और SSL भी आपको फ्री में मिल रहा है। जल्दी कीजिएगा, ऑफर लिमिट समय के लिए है। यहाँ पे इसके कुछ पैकेजेस हैं। सिंगल वेबसाइट के लिए ये वाला पैकेज, इसमें आप एक वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं, 10 जीबी तक का एसएसडी स्टोरेज है।
और जबकि इसका सबसे पॉपुलर प्लान जो है सबसे बेहतर है और ये मैं रेकमेंड करूँगा कि आप यही लीजिए, सबसे बेस्ट होता है। हंड्रेड वेबसाइट, बीस जी बी स्पेस, पच्चीस हज़ार मंथली विजिटर, एक फ्री में ईमेल स्पेस, उसके बाद आपको SSL मिलेगा, डोमेन मिलेगा, डॉट कॉम या फिर जो आप चूज़ करना चाहते हैं, अनलिमिटेड बैंडविड्थ, कितना भी ट्रैफिक है कोई दिक्कत नहीं है, और मैनेज वर्डप्रेस और एक्सेलरेशन मिलेगा, तीस दिन का मनी बैक गारंटी के साथ साथ और भी चीज़ें मिलेंगी। ये बिजनेस प्लान है, इसे आप हम कहेंगे कि आप छोड़ दीजिए अगर आपको ज़रूरत नहीं है बिजनेस तो। अगर आप एक बिगिनर है तो आपके लिए ये बेस्ट प्लान है। इसका प्रीमियम होम होस्ट वेब होस्टिंग को आप परचेज कीजिए। यहाँ पे 48 मंथ के लिए अगर परचेज कर रहे हैं तो सबसे ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा, सबसे ज़्यादा सेविंग होगा अप टू सेवेंटी परसेंट। लेकिन अगर आप ट्वेल्व मंथ के लिए तो आपको फोर्टी वन परसेंट की सेविंग होगी। लाइफ टाइम फ्री SSL आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, जो कि बहुत बड़ी बात है, हर साल रिन्यू करना पड़ता है आमतौर पर। और क्लाउड फ्लेयर और बैकअप मिलता है, और साथ ही साथ आपको एक फ्री आपको एक डोमेन मिल जाता है जिसके लिए एलिजिबल हैं आप। यहाँ पे आप अभी फ़िलहाल सर्च करके देख सकते हैं जो आपको डोमेन चाहिए वो कि अवेलेबल है कि नहीं। मैं यहाँ पे डेहरी ऑन डेहरी ऑनलाइन डॉट कॉम को सर्च करता हूँ, ये अवेलेबल है। चलिए, और हमें ये जीरो रुपीज़ पे एक साल के लिए मिल जाएगा, हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट पे, यानी इधर अभी हमने छः सौ रुपये बचा बचा लिए। अब यहाँ पे देखिए क्या क्या मिल रहा है कार्ट में आपको। ये देखिए S S L, web hosting, domain और, और यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। बिल्कुल आप MYSMARTSUPPORT coupon code डालिए और आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट यहाँ मिल जाएगा। देखिए सात हज़ार की चीज़ आपको तीन हज़ार तीस रुपये में। चेकआउट कीजिए, साइन अप कीजिए और किसी भी पेमेंट गेटवे से पेपल, यूपीआई या फिर कोई भी से आप साइन अप कर लीजिए। उसके बाद आप खरीदने के बाद इस पेज पे लैंड करेंगे, वेरीफाई करना होगा आपका, और वेरीफाई जैसे ही हो जाएगा आपको डोमेन को क्लेम करना होगा, उसे रजिस्टर करना होगा। तो क्योंकि आपको फ्री डोमेन मिला तो यहाँ पे वो चीज़ें डालिए जो डोमेन नेम आप रजिस्टर करना चाहते हैं, यहाँ पे आप करना क्लेम कर लीजिए और उसके बाद क्लेम हो जाने के बाद रजिस्ट्रेशन उसका कर लीजिए। बहुत सिंपल है कि गवर्नमेंट की ये फॉर्मेलिटी है तो ये आपको करनी होगी। आपका एड्रेस डिटेल वगैरह, फ़ोन नंबर और पिन कोड वगैरह डाल के ये चीज़ें कंप्लीट कर लीजिए, दैट्स इट. अब ये हो गया आपका रेडी। अब यहाँ पे थोड़ा सा डोमेन की अथॉरिटी को वेरीफाई करने के लिए आपको अपने ईमेल पे एक कंफर्मेशन मैसेज है उसे आपको वेरीफाई करना होगा कि हाँ यही ईमेल वाले जो हैं वो ऑफिशियल इसके मालिक हैं। अब यहाँ पे आपको मिल गया जो चीज़ें वो देख लीजिए, ये सारी चीज़ें मिलती हैं यहाँ पे। यहाँ से आपको प्रोफाइल में जाके आप कोई भी चीज़ें चेंज कर सकते हैं अपनी। और प्रीमियम वेब होस्टिंग यहाँ मिला हुआ है, हम इसे सेटअप कर लेते हैं। तो क्लिक करेंगे सेटअप पे, स्टार्ट नाउ करेंगे और ये बहुत सिंपल बनाता है इसे। अपना डोमेन या फिर एग्जिस्टिंग को भी आप इसे माइग्रेट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एक जो नया अभी परचेस किया हूँ वो उस पर सेटअप करूँगा। यहाँ पे अब हम एक नया वेबसाइट बनाएंगे, आप चाहे तो माइग्रेट कर सकते हैं पुराने को भी। अब यहाँ पे हमको क्योंकि एक ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना है तो इसलिए WooCommerce वाला जो है ये सेलेक्ट करेंगे। और ये कमाल का बहुत ईजी बच्चों की तरह एक ऐसा सी एम एस है जिसका इस्तेमाल करके आप अपना ई कॉमर्स मिनटों में बना लेंगे। पासवर्ड डालिए अपना लॉगिन के लिए यहाँ पे जो रखना चाहते हैं, कंटिन्यू कीजिए। और इसके बाद आपको बहुत सारे थीम्स मिलेंगे और भी आप थीम्स ले सकते हैं। यहाँ से मैं क्योंकि ई कॉमर्स एक प्लांट का ऑनलाइन प्लांट को, नर्सरी को बनाने वाला हूँ तो वो चीज़ करूँगा। और उसको सेलेक्ट करने के बाद थीम को हम यहाँ पे फिनिश सेटअप करेंगे और ये देखिए इनिशियलाइजिंग होने लगा, अपलोडिंग होने लगा। ये बस थोड़ी ही देर में आपका जो है रेडी कर देगा ई कॉमर्स साइट। ये देखिए वह रेडी हो गया आपका ई कॉमर्स साइट। अब आप कहाँ जाना चाहते हैं, डैशबोर्ड पे या कंट्रोल पैनल पे? तो हम यहाँ पे अभी फ़िलहाल कंट्रोल पैनल पे जाकर और चीज़ें सेट कर लेते हैं। ये देखिए दोनों आपका होस्टिंग भी रेडी हो गया, डोमेन भी। अब एस एस एल सर्टिफिकेट को एक्टिवेट करना है आपने, क्योंकि H T T P S security बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप गूगल की नज़र से देखें तो वैसे साइट को ज़्यादा प्रेफर करता है, तो एच टी टी पी एस बहुत ज़रूरी है। एस एस एल ये सर्टिफाइड हो गया साइट और हमारा क्लाउड फ्लेयर प्रोटेक्शन यहाँ पे हम इसे उससे भी इंस्टॉल कर लेते हैं। तो ये देखिए इंस्टॉल कर लेते हैं। That's it, we are ready. अब यहाँ पे आपको एक ईमेल मिला हुआ है कि आप यहाँ जो चाहें तो डोमेन नेम के ऊपर एक ईमेल बना सकते हैं, जैसे admin at the rate Dehri online dot com हम बना देते हैं। इसका पासवर्ड डालिए और आपका रेडी हो गया। यहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं। ये देखिए ईमेल आप किसी को भेज सकते हैं यहाँ पे, बिल्कुल देखिए, और ये रहा कंप्लीट आपका ईमेल। अब चलिए हम वेबसाइट को आपको दिखाते हैं। फ्रंट एंड है, ये देखिए H T T P S certified है और बिल्कुल सिक्योर्ड है, तो गूगल ट्रस्ट करेगा इससे, आपकी रैंकिंग अच्छी होगी। और ये देखिए एक डेमो सैंपल आपका ऑलरेडी प्लांट का स्टोर जो है वो ऑनलाइन हो गया नर्सरी का, क्योंकि मुझे प्लांट का ही बनाना था इसलिए हमको सिंपल होगा, इसलिए ऐसा मैंने टेम्पलेट यूज़ किया। बहुत सारे पेजेस हैं, आप चाहे इसे एडिट कर सकते हैं किसी को भी जो चीज़ें आप चाहते हैं, अबाउट अस स्टोर या फिर कंटैक्ट अस। बहुत सिंपल है, मैं आपको बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप ये चीज़ें कैसे होंगी, बस इसको फॉलो कीजिए। यहाँ पे डब्ल्यू पी डैश एडमिन से आप बैक एंड में लॉगिन करना होगा आपको इस वर्डप्रेस के, और उसके बाद अपना क्रेडेंशियल डाल के आप यहाँ पे सबसे पहले अपीयरेंस में जाइए, थीम्स में जाइए, अपना लोगो चेंज कीजिए, टाइटल का टैगलाइन, जो चीज़ें हैं वो आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से। जैसे मैं यहाँ पे इसका लोगो यहाँ से चेंज करता हूँ सैम्पल के लिए, और ये सेलेक्ट कर लिया मैंने यहाँ पे लोगो, और लोगो सेलेक्ट करने के बाद आप चाहें तो सेव कर, मैं इसे छोड़ देता हूँ अभी। और टैगलाइन भी आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं, टैगलाइन यहाँ पे हम डालते हैं तो ये इसे आप दिखा सकते हैं यहाँ से। फ़िलहाल मैं इसे सेव नहीं कर रहा हूँ। और अब ये रहा WooCommerce का पैनल, जहाँ से आपको सारी सेटिंग्स करने होंगे प्रोडक्ट्स के बारे में, एनालिटिक्स के बारे में और मार्केटिंग के बारे में। तो एक एक करके हम करेंगे। सबसे पहले चलते हैं होम पेज पे सेटिंग करने के लिए। यहाँ पे जो बेसिक मेन इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हैं, यहाँ पे जनरल है, प्रोडक्ट्स है, शिपिंग है, पेमेंट्स है और बहुत सारी चीज़ें हैं। एड्रेस सबसे पहले यहाँ पे भरेंगे, स्टोर का एड्रेस कहाँ है आपका और किस कंट्री से हैं आप, किस जगह से हैं, स्टेट और ये पिन कोड डालिए यहाँ पे। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है यहाँ पे कहाँ कहाँ बेचना चाहते हैं, किस देश में। मैं यहाँ पे इंडिया में केवल बेचना चाहता हूँ तो यहाँ पे अपना कंट्री हम सेलेक्ट कर लेंगे, इंडिया यहाँ पे डालेंगे और उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद किस जगह पे आप शिप करना चाहते हैं, तो मैं केवल इंडिया में करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं इंडिया सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद डिफ़ॉल्ट जो लोकेशन है हमारा स्टोर का ही लोकेशन रहेगा। अगर आप इसमें टैक्स को अलग से लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं और वो चीज़ें कस्टमाइज़ हो जाएंगी।
उसके बाद कूपन्स वगैरह डिस्काउंट रखना चाहते हैं तो वो, और सबसे इंपॉर्टेंट करेंसी, किस करेंसी में आप, जैसे हम यहाँ इंडिया में हैं तो रुपीज़ चलता है, हमारा करेंसी लोकल करेंसी है। तो ये सिंबल के साथ साथ आप इसे सिंबल को किधर रखना चाहते हैं, लेफ्ट राइट देख लीजिए, और ये रुपीज़ हमने सेट कर दिया यहाँ पे। तो यहाँ पे अब इसे हम सेव कर लेंगे, सेव चेंजेस कर लेंगे, और ये हो गया सेव, इतना बेसिक सेटिंग्स। उसके बाद और भी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ करना होगा, जैसे ये शॉप पेज में जो आपका यूनिट है, डायमेंशंस है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे डालनी होंगी। उसके बाद यहाँ पे शिपमेंट में जाइए, शिपमेंट में जाने के बाद आप अपना शिपमेंट सेलेक्ट कर लीजिए। जोन, अगर बहुत सारे जोन हैं आपके वेयर हाउस है तो उस हिसाब से कर सकते हैं। मेरा नहीं है, मैं डिफ़ॉल्ट एक ही रख रहा हूँ, सिंपल है, तो उसके लिए मैं एक ही से इंडिया भर में कम्प्लीटली शिप करूँगा। तो और वो भी मैं यहाँ पे फ्री शिपिंग दे रहा हूँ। तो इस तरीके से यहाँ पे हम ये कर दें। आप चाहें तो कोई भी कुरियर हो तो आप उससे टाई अप करके वहाँ पे कर सकते हैं। पेमेंट्स, पेमेंट्स में आपको direct transfer, cheque, cash on delivery, PayPal और गूगल पे या फिर कोई भी पेमेंट गेटवे यहाँ पे इंटीग्रेट कर सकते हैं। पेमेंट गेटवे इंटीग्रेट करने के लिए आपको बहुत सिंपल है, यहाँ पे गेस्ट चेकआउट भी कर सकते हैं। पेमेंट गेटवे के लिए आपको प्लगइन्स मिलेंगे और वो कर सकते हैं। अपनी प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट कर लीजिए, ईमेल्स जिससे ईमेल आपके कस्टमर को जाएगा ऑर्डर लेने पे, प्रोसेसिंग होने पे, कंप्लीट करने पे, और किस नाम से जाएगा ये यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हैं, किस ईमेल एड्रेस से जाएगा वो भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं, और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप यहाँ पे कर सकते हैं। चलिए अब आपको हम ऑर्डर्स के बारे में दिखाते हैं और सारी चीज़ें के बारे में कि कैसे कैसे क्या होती हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम आपको प्रोडक्ट ऐड करके एक दिखाते हैं। ये बाय डिफ़ॉल्ट थीम में हमारे ऐड है। आप चाहें, क्योंकि हम प्लांट का एक ऑनलाइन स्टोर बना रहे हैं तो उसका ऑलरेडी यहाँ बना हुआ है। मैं इसे आपको एडिट करके भी दिखा दूँगा, यहाँ से एडिट हो सकता है जो चीज़ें आप करना चाहते हैं एडिट, या फिर नहीं तो फ्रेश अगर आपको ऐड करना है तो आप यहाँ से ऐड न्यू प्रोडक्ट कीजिए। एग्जाम्पल के लिए मैं एक रोज़ का पौधा जो है, गुलाब का पौधा ऐड करना चाहता हूँ, तो ये देखिए मैं उसे डिस्क्रिप्शन लिख दूंगा उसके बारे में। उसके बाद कैटेगरी सेलेक्ट कर लूँगा, प्लांट्स में आता है ये, और उसके बाद फिर रेगुलर प्राइसिंग इसकी कितनी कीमत है वो आपको सेलेक्ट करना होगा यहाँ पे। जैसे मान लीजिए मैं इसकी कीमत है दो तीन सौ बीस रुपये और मैं इसे बेचूंगा तीन सौ रुपये में। ये हो गया हमारा बेसिक। और उसके बाद एस यू के कुछ कोड्स है प्रोडक्ट का, तो वो चीज़ें आप रख सकते हैं। शिपमेंट में डिटेल्स डाल सकते हैं, कितना वजन है उसका, कितना डायमेंशंस है, ये सारी चीज़ें आप वहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे वेट दो किलो और डायमेंशन इस प्रोडक्ट का जो है वो ten into fifteen into twelve मैं कर देता हूँ। तो ये चीज़ें यहाँ पे करके आपको सेव करना होगा प्रोडक्ट का कुछ टैग, ताकि गूगल में सर्च करने में ये चीज़ें आसानी से सर्च हो सके, इसलिए ये यहाँ पे मिल जाएँ। उसके बाद यहाँ से आपको कुछ डिटेल और प्रोडक्ट का लिखना हो तो यहाँ पर लिख सकते हैं इस पैराग्राफ में यहाँ पे, और उसे आप सेव कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट आपका जो प्रोडक्ट का फ़ोटो है वो यहाँ से आप अपलोड कर सकते हैं।
एक बार आप, आप चाहे तो मल्टीपल फ़ोटोज़ भी अपलोड कर सकते हैं, इसमें ये अलाउ करता है आपको, ये देखिए, और यहाँ से आपका ये फ़ोटो जो है आपके ये में आ जाएगा। अब इसे हम थोड़ा प्रीव्यू करके देखते हैं कि किस तरीके से यह दिखेगा। तो इस तरीके से कुछ प्रीव्यू होता है ये, और ये देखिए ये प्रीव्यू हो गया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि अब आपको, चलिए हम नीचे भी दिखाते हैं, सारे नीचे में रिकमेंडेड प्रोडक्ट्स आपको दिखेंगे, जैसे कि होता है आमतौर पे एनालिटिक्स में बेसिकली आपको जो ऑर्डर्स वगैरह आते हैं, जितना सेल्स हो रहा है वो उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिखता है। और इसके बाद रेवेन्यू कितना आपने जनरेट किया है इसका रिपोर्ट यहाँ पे रिपोर्टिंग होती है। उसके बाद ऑर्डर्स जो आएंगे वो दिखेंगे, कूपन कोड आप क्रिएट करना या फिर जो अप्लाई कर किए गए हैं वो सारी चीज़ें देखेंगे। मार्केटिंग से आप उसे मार्केट में ला सकते हैं, प्रचार कर सकते हैं। ये सारे पेजेस हैं अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस, और इन सभी को आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसे एडिट विथ एलिमिनेटर करेंगे तो आप ईजिली बस क्लिक करके इरेज करेंगे और उसे आराम से अपना जो चीज़ टेक्स्ट को कस्टमाइज़ करना है, फ़ोटो कस्टमाइज़ करना है, या फिर आपका address, phone number, email address, ये सारी चीज़ें यहाँ से कर सकते हैं। इवन आप जो भी बैनर्स हैं वो सबको चेंज कर सकते हैं। बस अपना सेलेक्टेड बैनर बना लीजिए, वो चीज़ें करके आप यहाँ पे कर सकते हैं। और कुछ नहीं करना है, बहुत ही सिंपल है। तो यहाँ पे मैप है, मैप का लोकेशन भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं अपने दुकान का। और उससे देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, वाओ, ये हमारे शॉप का जो है एड्रेस आ गया, ईमेल एड्रेस और सब कुछ अपडेट हो गया। तो यहाँ से कोई भी मैसेज करना चाहता है तो हमें मैसेज भी कर सकता है। इसी तरह से हर पेज को आप कर सकते हैं। फ़िलहाल ये शॉप पेज दिखा रहे हैं, देखिए रुपीज़ में आ गया, हमारे सारे प्रोडक्ट हैं। एक प्रोडक्ट को मैं दिखाता हूँ, जैसे मैं डेमो दिखाता हूँ, परचेस करके कस्टमर आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे, प्रोडक्ट को क्वांटिटी सेलेक्ट करेंगे, ऐड टू कार्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर और भी उन्हें मान लीजिए अगर प्रोडक्ट चाहिए तो नीचे मान लें उनको सजेस्ट कर रहा है कुछ या कहीं से भी, तो ये इसकी प्राइसिंग रुपीज़ में है सभी। और ये देखिए ये रेटल स्नेक टेल ये ख़रीदना चाहते हैं तो इसे भी ऐड कर करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं इस तरीके से। और ये देखिए कार्ट में टोटल आपका आ गया, यहाँ पे क्या क्या चीज़ें खरीद रहे हैं। और ये टोटली सब कुछ ऑटोमेटेड कैलकुलेट हो गया। इवन आप कूपन कोड कुछ आपने जनरेट किया है तो वो कूपन कोड का डिस्काउंट भी यहाँ पे दे दिया जाएगा आपको अप्लाई करेंगे तो। बहुत ही सिंपल है। उसके बाद फिर आराम से चेकआउट करेंगे और आपको शिप कर देना, आपके पास ऑर्डर डिटेल्स आ जाएंगे। पेमेंट अगर गेटवे आपने रखा है तो पेमेंट गेटवे का प्लगइन डाल लीजिए, आराम से ये हो जाएगा। हर तरह के इंडियन पेमेंट गेटवे सपोर्टेड है। इस तरीके से सॉर्ट कर सकते हैं और आपका शॉप जो है रेडी हो जाएगा मात्र 10 मिनट में। तो गाइज़ हमारा तो ऑनलाइन स्टोर बिल्कुल तैयार हो गया। आप कब कर रहे हैं तैयार, सोचते ही रह जाएंगे। इतना आसान, इससे इजी वे कोई नहीं बताएगा। आप स्टेप बाय स्टेप हमारे वीडियो को फॉलो कीजिए, डोमेन परचेज कीजिए, होस्टिंग खरीदिए और जैसे मैंने बताया वैसा सेटअप करके आप अपना online e commerce store launch कर लीजिए और पैसे कमाइए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks a lot for watching guys, bye bye.